नमस्कार, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. हम Video में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि बहुत सारे भाइयों ने तो आर्थिक सहयोग भेजा भी है, लेकिन चैनल को कम से कम पाँच सात हज़ार रुपए की ज़रूरत है और इतने समृद्ध लोग हमारे पास अभी तक नहीं जुड़े हैं जो इतने पैसे एक ही व्यक्ति भेज दें, सौ पचास करके लोग भेजते हैं। हमें उम्मीद है कि आप भी हमारे चैनल को कुछ न कुछ सहयोग ज़रूर भेजेंगे। और मैं आपको बता दूं, एक ऐसा न्यूज़ जिसको सुनने के बाद आप भी सोचने लग जाएंगे। योगी आदित्यनाथ जी के सामने शंकराचार्य ने बहन मायावती जी की तारीफों की पुल बांध दी। ऐसा माहौल बन गया, सबको सांप सूंघ गया, ऑकवर्ड फील होने लग गया, ये क्या बोल रहे हैं शंकराचार्य जी। लेकिन वो जो उन्होंने विवरण किया उससे आप भी सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि बहन मायावती जी का जो 2022 का जो घोषणा पत्र कह लीजिए, ऐलान कह लीजिए, प्रबुद्ध गोष्ठी कर रहे हैं, ब्राह्मण महासभा लगवा रहे हैं, परंतु उन्होंने ये भी कहा है कि राज्य के अंदर उत्तर प्रदेश में जितने भी संस्कृत विद्यालय हैं इनका एक आयोग बनाएंगे, ये इनको वित्त रहित से वित्त सहित करेंगे। हमें भी लग रहा था एज ए पत्रकार मैं हर नेता की बात को जुमला ही समझता हूं, चाहे मैं किसी के पक्ष में किसी के विरोध में बोलता रहूं, लेकिन नेता के कोई भी जुबान पर उतना भरोसा मैं नहीं करता। लेकिन जब जगत गुरु शंकराचार्य ने कहना शुरू किया कि जब मायावती जी का शासन था तो उन्होंने नौकरी और वैकेंसी देने से पहले यूनिवर्सिटी से पूछा था कि यूनिवर्सिटी में जो है संस्कृत के टीचर क्यों नहीं जो है भरे जा रहे हैं सीट को, आप लोग क्यों रोके हुए हैं। इसका मतलब बहन मायावती जी के आने से पूर्व संस्कृत टीचर पर रोक लगी हुई थी। और है, वह था किसका शासन, कौन इसका विरोधी था? समाजवादी पार्टी के शासन के बाद बहन मायावती जी का शासन आया था। आपने सुना होगा कि योगी आदित्यनाथ जी ने अपने मुंह से कहा कि अब्बा जान तो ये कहते थे कि किसी को मंदिर परिसर के नजदीक आने नहीं दूंगा, जो अयोध्या में कार सेवकों के साथ जो हुई थी ज्यादती उसके बारे में। आज ये भेद खुल रहा है कि संस्कृत टीचर से भी उन्हें नफरत था, यानी संस्कृत भाषा से भी नफरत था। शंकराचार्य यहीं नहीं रुके, उन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर सनातन संस्कृति को बचाना है तो वह केवल बहन मायावती जी ही बचा सकती है। इसका क्या कारण, क्योंकि वो जगह कौन था और कार्यक्रम क्या था, पहले ये समझ लीजिए।
योगी आदित्यनाथ जी महंत अवैद्यनाथ जी के पुण्यतिथि पर सबको आमंत्रित किए थे गोरखपुर मठ में, और वहां पे सारे के सारे संत इकट्ठे हुए थे, कुछ गिने चुने नेता इकट्ठे हुए थे, जिसमें समाजवादी पार्टी के भी लोग थे और बाकी लोग भी थे, और भाजपा को तो होंगे ही होंगे क्योंकि मुख्यमंत्री खुद वहां पर थे। और योगी आदित्यनाथ जी के सामने, सपा के नेताओं के सामने, आम जनता के सामने अगर शंकराचार्य ये कह दें कि सनातन और संस्कृत को बचाना है तो बहन मायावती जी को लाना पड़ेगा, बहुत अच्छी मुख्यमंत्री थी। संस्कृत भाषा, संस्कृत टीचर और भारत की संस्कृति को बचाने के लिए, जो बचाने में जो सराहनीय कदम बहन मायावती जी का रहा वह किसी का नहीं रहा। यह शब्द सुनते ही योगी आदित्यनाथ जी की सभा में सन्नाटा सा छा गया, सब के सब बगले झांकने लग गए, ये हो क्या रहा है। मुख्यमंत्री जी ने जिनको आमंत्रित किया शंकराचार्य को, वो मायावती मायावती क्यों कर रहे हैं? फिर उन्होंने क्लियर किया कि यूनिवर्सिटी में संस्कृत टीचर उन्होंने भरा, संस्कृत का जहां जहां पढ़ाई होती थी बहन मायावती जी का अच्छा योगदान रहा, बहुत सारे यूनिवर्सिटी बनाए, यानी बहन मायावती जी के शासन काल के विकास को शंकराचार्य ने गिना दिया और सब के सब शांत होकर और मजबूर थे, कुछ कर नहीं सकते थे। इसे कहते हैं धर्म संकट। धर्म संकट में फंस गए थे सब सब। ये आए किसी और प्रोग्राम में, बोल कुछ और रहे हैं, कह क्या रहे हैं। कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश में जहां भी कोई प्रोग्राम शुरू होता है, एक टॉपिक बहन मायावती जी का जरूर आ जाता है। रही बात ये, बहुत सारे जगह हमने देखे, चाहे वो सर्किट हाउस हो, चाहे अच्छी जगह हो, जब मामला संविधान का आता है, संविधान बचाने का, तो सबसे ऊपर बहन मायावती जी का नाम रहता है। अब कल की घटना देख लीजिए, दिल्ली में जो है कोर्ट परिसर के अंदर कोर्ट रूम में गोलियां चलती है, जज साहब के सामने मर्डर होते हैं, और इसलिए होते हैं कि देश सुरक्षित हाथों में है। क्या कहा जाए, डॉक्टर उदित राज जी ने क्या कह दिया कल कि पूरे देश के दलितों का अगर भाग्य सुरक्षित है तो वह कांग्रेस में है। दलित सुरक्षित कहां है? कांग्रेस में। यह कहना है डॉक्टर उदित राज जी का। हम आपको उत्तर प्रदेश के राजनीति की जितनी भी लेटेस्ट खबरें हैं सबको लेकर फिर प्रस्तुत हो रहे हैं अगले Video में। आप बने रहिए Bihari Sultan channel पर। हम फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।